हेलो स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम uses ऑफ gerund के बारे में बात करने वाले हैं। मतलब कि हमें इस लेक्चर से पता चलेगा कि सेंटेंसेस में gerund को क्या अलग-अलग फंक्शंस परफॉर्म करने के लिए यूज किया जा सकता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने कुछ सेंटेंसेस लिखे हैं और यहाँ पे फंक्शंस। हम इन दोनों की मदद से आज के लेक्चर को स्टडी करेंगे। तो देखिए दोस्तों, आपको ये चीज तो पता है कि जो एक सेंटेंस है उसका जो basic स्ट्रक्चर होता है वो होता है कि सबसे पहले एक सब्जेक्ट आएगा, फिर वर्ब और उसके बाद ऑब्जेक्ट। वर्ब तो होता है किसी एक्शन का नाम, सब्जेक्ट होता है कि उस एक्शन को कौन परफॉर्म कर रहा है, जो वो एक्शन है वो किसके ओर रेफर कर रहा है, तो वो होता है हमारा सब्जेक्ट। और साथ में जो सब्जेक्ट और वर्ब के बीच में क्या रिलेशन है वो हमें बताता है ऑब्जेक्ट। दोस्तों आज के लेक्चर में हम इसी चीज को आइडेंटिफाई करके ये देख लेंगे कि जो gerund है वो एक सेंटेंस में क्या फंक्शन परफॉर्म कर रहा है। देखिए पहला सेंटेंस है walking is a good exercise. दोस्तों अब यहां पे हम कह रहे हैं कि वॉकिंग एक बहुत ही अच्छी एक्सरसाइज है। यहां पे है, is action है, मतलब कि ये हमारी वर्ब है। इस वर्ब से पहले आता है दोस्तों सब्जेक्ट, क्या है? वॉकिंग। तो यहां पे वॉकिंग एक हमारा सब्जेक्ट है। और दोस्तों इसके बाद गुड एक्सरसाइज, इन दोनों के बीच में रिलेशन कि वॉकिंग क्या है, गुड एक्सरसाइज, ये गुड एक्सरसाइज हमारा ऑब्जेक्ट है। अब दोस्तों हमें आइडेंटिफाई करना है कि इस सेंटेंस में gerund क्या है। Gerund की फॉर्मेशन में हमने पढ़ा था कि वर्ब की बेस फॉर्म होनी चाहिए और उसकी एंड में आईएनजी होना चाहिए। तो इस सेंटेंस में ऐसा कौन सा वर्ड है? वॉकिंग। देखिए ये वर्ब की बेस फॉर्म है वॉक और लास्ट में है आईएनजी, तो ये एक gerund हो सकता है। अब हमें टेस्ट करना है कि अगर ये एक नाउन का रोल प्ले कर रहा है तो 100% ये एक gerund है। तो दोस्तों क्या ये एक नाउन का रोल प्ले कर रहा है? बिल्कुल दोस्तों, यहां पे वॉकिंग एक सब्जेक्ट है, ये एक गुड एक्सरसाइज का नाम है, तो यानी कि ये एक नाउन की तरह रोल प्ले कर रहा है और ये एक gerund है। तो हम कह सकते हैं कि इस सेंटेंस में जो gerund है वो एक वर्ब के सब्जेक्ट होने का रोल प्ले कर रहा है। तो दोस्तों पहला फंक्शन हो गया subject of a verb. Second sentence देखते हैं, ही लाइक्स स्लीपिंग लॉन्ग, उसको लंबी देर तक सोना पसंद है। अब दोस्तों यहां पे वर्ब क्या है, एक्शन क्या परफॉर्म हो रहा है, लाइक्स, कि उसको कुछ करना पसंद है। तो यहां पे लाइक्स हमारा एक्शन यानी कि वर्ब है। अब दोस्तों किसको पसंद है? ही को, तो ही हमारा एक सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट होगा स्लीपिंग लॉन्ग, ये हमारा ऑब्जेक्ट बन गया। अब दोस्तों इस सेंटेंस में gerund को आइडेंटिफाई करना है। देखिए कोई भी ऐसा वर्ड जिसकी लास्ट में आईएनजी हो और उससे पहले एक किसी वर्ब की बेस फॉर्म हो, तो यहां पे दोस्तों स्लीपिंग, जिसमें स्लीप एक वर्ब की बेस फॉर्म है और लास्ट में आईएनजी लगा हुआ है, तो ये gerund हो सकता है अगर ये एक नाउन की तरह एक्ट करे। तो दोस्तों यहां पे नाउन देखो स्लीपिंग लॉन्ग, ये स्लीपिंग एक किसी एक्टिविटी, किसी परफॉर्मेंस का नाम है, तो यानी कि ये एक नाउन ऑब्जेक्ट की तरह रोल प्ले कर रहा है। ऑब्जेक्ट इसीलिए दोस्तों क्योंकि ये वर्ब के बाद आ रहा है, तो इसीलिए ये एक ऑब्जेक्ट की तरह रोल प्ले करने वाला gerund है। तो हम कह सकते हैं कि gerund एक वर्ब का ऑब्जेक्ट की तरह भी काम कर सकता है। तो दोस्तों आपको सेकंड फंक्शन भी अब क्लियर होना चाहिए। थर्ड देखिए, his aim in life is becoming a chef. अब यहां पे दोस्तों उसका ये एम है, एक्शन है हमारा इज। अब यहां पर सब्जेक्ट है हमारा ये पूरा his aim in life, उसका मकसद, तो यहां पे his aim in life ये पूरा हमारा दोस्तों सब्जेक्ट है। अब बात आती है कि ऑब्जेक्ट क्या है, वर्ब के बाद वाला पार्ट, यानी कि बिकमिंग अ शेफ। स्टूडेंट्स, अगर ये सेंटेंस सिर्फ इतना होता his aim in life is, तो क्या कोई मीनिंग बनता? नहीं। हमें क्या वर्ब के बारे में कुछ पता लगता? नहीं। तो मतलब कि ये इज, ये वर्ब की मीनिंग को कंप्लीट करने के लिए हमें आगे कुछ वर्ड्स की जरूरत है। और दोस्तों यहाँ पे बिकमिंग एक वो वर्ड है, तो मतलब कि ये बिकमिंग एक ऐसा रोल प्ले कर रहा है कि ये जो वर्ब है इसका मीनिंग और कंप्लीट हो जाए, यानी कि दोस्तों ये एक वर्ब के कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है। तो देखिए दोस्तों, gerund एक वर्ब के कॉम्प्लीमेंट का भी रोल प्ले कर सकता है। आपको थर्ड फंक्शन भी अब क्लियर होना चाहिए। तो स्टूडेंट्स, हमने तीन फंक्शंस को स्टडी कर लिया है कि जो gerund है वो एक वर्ब का सब्जेक्ट हो सकता है, ऑब्जेक्ट हो सकता है, या फिर उसका एक कॉम्प्लीमेंट हो सकता है। तो दोस्तों ये तो थे मेन फंक्शंस। अब एक बहुत ही एक्सक्लूसिव फंक्शन की बात आती है, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है। दोस्तों जो नॉन फाइनाइट वर्ब है उसका एक पार्ट है gerund, जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। इसका एक और पार्ट है जो कि है इन्फिनेटिव। अगर आपने इन्फिनेटिव के बारे में अभी तक नहीं पढ़ा है कोई बात नहीं, मैं आपको एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूं। जैसे ये gerund होता है, इसमें हम वर्ब की बेस फॉर्म के आगे आईएनजी लगाते हैं और नाउन की तरह इसको यूज करते हैं। इसी तरीके से नॉन फाइनाइट वर्ब एक और टाइप की होती है जिसको हम इन्फिनेटिव कहते हैं। ये जो इन्फिनेटिव होता है इसको भी हम एक नाउन, किसी एडजेक्टिव या एडवर्ब की तरह यूज कर सकते हैं। और इसको फॉर्म करने के लिए हम क्या करते हैं, वर्ब की बेस फॉर्म लेते हैं और उससे पहले टू लगा देते हैं। तो यानी कि दोस्तों टू और उसके बाद वर्ब की बेस फॉर्म, तो ये एक इन्फिनेटिव की फॉर्मेशन होती है। दोस्तों ये जो हमारा फोर्थ फंक्शन है ये कह रहा है कि आप इन्फिनेटिव के प्लेस में gerund को यूज कर सकते हो। देखिए सेंटेंस से समझते हैं। टीच मी टू एडिट। यहां पे दोस्तों देखिए मैंने आपको क्या बताया कि वर्ब की बेस फॉर्म और उससे पहले टू होना चाहिए। यहां पे टू है और वर्ब की एक बेस फॉर्म है, तो ये टू एडिट हमारा एक इन्फिनेटिव है। और दोस्तों इसी इन्फिनेटिव को रिप्लेस करके हम एक gerund यूज कर सकते हैं, यानी कि यही वर्ब की बेस फॉर्म और एंड में लगा देंगे आईएनजी, यानी कि एडिटिंग। तो देखिए ये सेंटेंस बन सकता है टीच मी एडिटिंग। तो यानी कि हम इन्फिनेटिव को रिप्लेस करके एक gerund का कुछ सिचुएशंस में, जैसे कि इस सेंटेंस में यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि आपको gerund के ये चारों फंक्शंस अब बहुत ही अच्छे से क्लियर हैं। अब आपको इस पूरे लेक्चर में कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। दोस्तों अब बहुत ही जरूरी है कि हमने ये जो uses ऑफ gerund के बारे में पढ़ा है, हम इस नॉलेज को टेस्ट करें। तो इसीलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि नोट सेक्शन में जाकर आप इस कॉन्सेप्ट के बेसिस पर जो एक्सरसाइज है उसको सॉल्व कीजिए। नेक्स्ट लेक्चर में हम उसको डिस्कस करेंगे। तो इसलिए दोस्तों मिलते हैं अगले लेक्चर में।
स्टूडेंट्स, आई एम श्योर आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। तो इसी तरह से इंटरेस्टिंग तरीके से अगर आप सारे कॉन्सेप्ट्स, थ्योरीज, डिफरेंट चैप्टर समझना चाहते हैं तो डाउनलोड करिए PuStack app, क्योंकि इस ऐप पर आपको बहुत कुछ मिलेगा। सैम्पल पेपर्स हो, टिप वीडियोस हो, डिफरेंट lectures, बैक एक्सरसाइज सॉल्यूशंस, बहुत कुछ। So what are you waiting for? Download PuStack app.